हिंदी माध्यम की पाठशाला में आप सभी का स्वागत है दोस्तों इस वीडियो में हम NCRT के एक अच्छा दस्वी के गड़ित के अध्याय 13 प्रष्टिय छित्वल और आयतन का परिचय पढ़ेंगे इस अध्याय में हम पढ़ेंगे जितने भी सूत्रों की हमें आवश्यक् करेंगे फिर उन सभी चीजों की चर्चा करेंगे जिन पर अधारित प्रश्ण दिये गए हैं हमें अध्या 13 में तो इस वीडियो को देखने के बाद आपको अध्या 13 के सभी प्रश्णों को करने में बहुत आसानी होगी तो आप इस वीडियो को अंत तक देखिए जिससे आप जब भी प्रश्णावली 13 के प्रश्णों को हल करेंगे तो आपको कोई भी दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब बटन को दबा कर और बैल आइकन को भी दबा दें जिससे आपको हमारे नए नए वीडियो के भी नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे सबसे पहले दोस्तों हम आकृतियों के बारे में पढ़ते हैं आकृतियां जो हैं हमारी दो प्रकार की होती है ठीक है एक होती है समतल आकृतियां जैसा कि आपने पढ़ा है पहले समतल आकृतियों कुछ दारण देख लेते हैं जैसे कि आयत Shanku ये गोला ठीक है इस तरह यह हमएं ट्छोस आकरतिओं के उधारण एक रहना हैं अब हम संगतल आकरतियों के बारे में समझ लेते हैं ठीक है संगतल अकरतिया होती है उनंकी दो विमाइन होती है अंग्रेजी में कहें तो There may China थैमेंशनल फिगर होते हैं मतलब टू डो डिवोते हैं दो डायमेंशनल होते हैं है धो तो इसको 3D वही जाएंD और एक उंचाही भी होती है तो एक उंचाही ऑर होती है इसमें ठोसाक्रितियों में यह अंतर है समतल निकालते हैं चेतफ़ा हैं उसी पिकार ठोश आक्रतियों में हमें प्रस्टिय चित्वल निकलना होता है और आयतन निकलना होता है और यही हमारा अध्याय तेरा प्रस्टिय चित्वल और आयतन ठीक है तो आब हम आगे पढ़ेंगे प्रस्टिय चित्वल किसे कहते हैं आयतन किसे कहते हैं फिर हम पढ़ प्रश्टीज चित्फल क्या होगा फलक एक का चित्फल धन फलक दो का चित्फल धन फलक तीन का चित्फल धन फलक चार का चित्फल धन फलक पांच का चित्फल धन फलक चित्फल ठीक है यह फलक एक इसका चित्फल धन फलक दो उपर वाली फलक का चित्फल धन फलक तीन साम अब आप देखिए घन वू आल दा मिटना वू जाएगा दो गुणा एल है Oklah सब्सक्राम तो थो जब गूणा धूणा धूर्व ह्ट दो गूना धूर भीूह लिख दिया हां धा car harder and 117 का इसलों नगे लेगे तो मात वह लिए टारा अंदर क्या है क्या अधा 4 चाठाश से अधार है फटाश अनदर क्गूटर से लिखा अंञे हट्थे से जिए घंए दश। चोड़ाई गुणा उंचाई या फिर दो गुणा ब्रैकेट के अंदर एल गुणा भी धन गुणा एच धन भी गुणा एच इसको याद कर लिए जी अच्छे से यह आपके बहुत काम आने वाला है को आई दोस्तों अब हम गन का प्रिश्टे कर लेते हैं हमने घन बनाली है और दोस्तों ऐसा गन आप जिसक के लंबाई चोड़ाई और उंचाई बरावर और गन कहलता है झाल Tillman promote और मादिया इससे के चोड़ाई वह सब्सक्राइए है विज। ऐसे हैं औरो यह कितनी ए길े हैं तो अभी हमारी ए वोगई अब दोस्तों जानते हैं है आपका प्रस्टी चित्वल अभी अभी हमने निकाल आए कितना होता है दो गुणा ब्रैकेट के अंदर ल गुणा भी धन धन भी गुणा एच अब हम क्या करेंगे एल बी और एच को किस क्या रख देंगे ए रख देंगे ठीक है तो हमने यहाँ पर फिर यह हो जाएगा हमार गन का प्रस्टी चित्वल अभीं डीजफ़ गया एल बीजगे अल बी और हेस की अगये सब जगे अरख दिया तो यह हो गैँएगुनाये थंच अब गंतने में इस्कयर अब प्रस्टी छित्वल भूगया 2 ब्रैकेट के अदर एगुणा एक कवर के एकश है तो घन का प्रस्ट्य चेत्फ़ल हमारा आजाएगा 6 गुणा a2 ठीक है आप इस चूत्र को हमेशा के लिए याद कर लिए घन का प्रस्ट्य चेत्फ़ल होता है 6 गुणा a2 और a क्या है घन का किनारा ठीक है या घन की लंबाई उचाहिया चोड़ाई कुछ भी कहलो ठीक है थोड़ा सा लगे इसकी परिवाशा देख लेते हैं माल लिजे घनाब के 6 फलकों में से केवल 4 फलकों के छित्फ़ल ठीक है यानि कि निचले और उपरी फलक को छोड़ कर ठीक है जो कि फलक एक और फलक दोतामरा निचला और उपर जैसे कि अगर आप अपने कमरे को देख जानाब का पाश्वीय फस चित्फल कहलाता है ठीक है 100 तो यह आपकी फलक तीन थी सामने वाली यह फलक पीछे वाली फलक च्छार फलक पांच और फलक 6 तो इन चारों का जो चित्फल होगा वो क्या किलाएगा पाश्वीय फ़स्ट्पर प्रिश्ट्य चित्फल किता unit और 4 का चित्फल हो जाएगा धन B गुणा H, 5 का और 6 का चित्फल क्या था, चोड़ाई गुणा उचाई तो B गुणा H, H common आजाएगा, तो यह होगा 2 गुणा L धन B गुणा H, ठीक है, तो इस सुत्र को भी याद कर लिए, बहुत ज्यादा नहीं आता है, लेकिन कभी-कभी आता है कुछ प्रश्णों में, घनाव का पास्व प्रस्थी चित्फल होगा, 2 गुणा L धन B गुणा H, ठीक है, यानि क 4 गुणा H, ठीक है, तो घन के लिए भी याद कर लिए इसको, घन का पास्व प्रस्थी चित्फल होगा, 4 गुणा A स्क्वेर, घनाव का आतन, दोस्तों, अब हम घनाव का आतन निकालते हैं, तो आतन की परिवासे क्या थी, कि उस ठोस वस्तु में, जितना पानी आ सकता है ठीक है, तो यह ठोस वस्तु देखिए, घनाव, ठीक है, अब इसमें हमने पानी भर दिया, पूरा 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 पानी, आपको निला निला दिख रहे हैं, ठीक है, तो यह जो जितना पानी आ गया इसके अंदर, वही इसका आयतन क्यालाएगा घनाप के आयतन की सूत होता है, लंबाई गुणा चोड़ाई गुणा उंचाई, ठीक है, तो यहाँ पर घनाप की आयतन हो जा गा…. एल गुणा बी गुणा एच लंबाई गुणा चोड़ाई गुणा उंचाई गनाप के बाद दोस्तों अब हम घन का आयतन भी ग्याद कर लेते हैं ठीक है तो यह घन है इसके अंदर जितना पानी आएगा जिन नीला नीला पानी आगया ठीक है वही इसका आयतन के लाएगा गन के आयतन का भी सुत्र होता लंबाई गुणा चोड़ाई गुणा उंचाई यहां पर लंबाई चोड़ाई उंचाई सब ए है ठीक है तो घन का आयतन हो जाएगा ए गुणा ए गुणा ए तो घन का आयतन हमारा कितना जाएगा ए का क्यूब ठीक है एक की घात तीन तो इ अब दोस्तों हमें आयता करशीट की कि लंबाई गुरणा चोड़ाई ठीक है तो आयताकार शीट की छित्वल की जगे लिख दिया हमने लंबाई गुणा चोड़ाई ठीक है अब दोस्तों हमें आयताकार शीट की लंबाई पता है कितनी है टू पाई आर तो हमने रख दिया टू पाई आर उंचा ही पता है हमें आयताकार शीट की कितनी है तो हमने लें रख दिया है थिक तब हमें बेलन का वक्रण प्रस्टिच जितफल ग्याद हो जाएगा क्या होगा टुपाई आरहच एक कर लिए बेलन का वक्रण प्रस्टिचय स्टफल होगा टू blending give बेलन का पßटीचा इस इच्वलब अब में वक्रण स्टिच देखा था ठीक है क्योंकि बेलन का आधार जितना है उतना ही ऊपर वाला छेत्र है बेलन का ठीक है दन आयताकर शीट का छेत्वल तो बेलन का आधार ये है ठीक है तो ये व्रत हमने अलग से बना दिया आर्थरिज्जा का ठीक है उपर वाला हिस्सा जो है ढकन ठीक है वो भी हो जाएगा ठीक है अब आप देखिये यह जो आधार है इसका इसे हिTWI वत का इस ब्रत का इस ब्रत का इसोग कि आधार Cl पार इसक्वार स्क्वेर हां ह eleg to belaan का जो ढखकन है उसकी वरभान इसकी द्रेद्ञ तो इस का इक कितना होगा आतरच्जा के व्रत का P R square लिग दिया हमने और यह जो आयताकर शीट का चहुंच्छित्फफल है ठीक है यह क्या होगा लंबाई गुणा चोड़ाई जनी कि 2 गुणा भाई गुणा और गुणा एच तो यह हमने लिग दिया 2पी आर एच ठीक है 2पाई एच है हमने लिग द इन दोनों में से हम 2 π पाई गुणा आर को कॉमन ले ने लेंगे ठीक है तो यहां पर क्या बचेगा थे र की र रचेगा और यहां पर ह ही बचेगा तो यह वाधा गार फ्रस्वाष्ट्व बराबर 2 पाई और गुणा आरधन एच ठीक है तो इस उत्र को आप हमेशा के लिए टाल यहाद कर लिएजये बिलन का प्रस्थ Misth So Z कि आसे लेख सकते हैं कि आधा का परिमाप गुणा बिलन की तरज्जा-धन-बिलन कि उछाइ घाई ऐसे भी आप याद रख सकते हैं तो यह सूत्र है बुर्ऑत काम का है कि यिसको हमेशा के लिए याद कर लिजे आऎए दोस्तों अभलन का ऐतन कर लेते हैं ठीक है तो यह जो मेलन है ठीक है जब यह खाली है तो ऐसा दिख रहा है अभी सिस्मेल पानी भरेंगे टो यह पूरा भर जाए यह जितना पानी भरेंगे तो अब दीन हो जाएगा इस चित्वल कितना होता पाई और स्क्वेश्केर तो हमने लिख दिया रहकी है तो अब बेल्लं काहेटन कितना हो जाएगा पायार एंटु एच तो विलन हमारा आगा पाई आर स्क्वेर एच इस सूत्र को भी आप हमेशा के लिए याद रख लिए बेलन का आयतन होगा पाई आर स्क्वेर एच याइस को आप ऐसे भी कह सकते हैं आधार का छेथफ़ल गुणा उचाई आया दोस्तों सन्कु से हम तोड़ी और जान पचान कर लेते हैं यह हमने एक संकु बना दीया यह आर और है यह है यह एक समकॉंड त्रूबश पर है ठीक है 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 हमारा हो जाएगा अंदर र का स्क्राइर दन ह का स्क्राइब तो अगर हमें कोई भी की त्रिज्जा का स्क्वेर धन शंकु की मुच्चाई का स्क्वेर तो यसे आप याद रखिएगा आगे बढ़ते हैं दोस्तों शंकु का वक्रप्रष्टी चस्वल होता है पाई आरेल। यह जो शंकु है आधार का चस्वल छोड़ दें सिरिप वक्रष्टी चस्वल की हम बात करेंढ Ten आधार की चस्वल अब शंकु का कुल प्रस्टीज चित्वल किता होगा शंकु का वक्र प्रस्टीज चित्वल दन शंकु के आधार का चित्वल ठीक है तो यह शंकु का वक्र प्रस्टीज चित्वल तो यह हो गया और शंकु का आधार यह हो गया ठीक है शंकु के आधार को हमें लक्से बना ल होगा ठीक है क्योंकि एक ब्रत है तो हमने लिख दिया पाई-ार स्क्वेर अब पाई-ार दोनों में से कॉमन ले लेंगे तो शंकु का कुल प्रष्टीज चित्वल किता हो जाएगा पाई-ार गुणा एल-धन-ार ठीक है तो इस उत्र को भी आप हमेशा के लिए याद कर दो लेकिन आपको शंकु का चित्वलल सुत्र क्या हैं पाई-ार गुणा ऐल-धन-ार गुणा-बन-दन-जन-दन-जन-न-न-न-स-क- आ lod omega Chen है यह तो बेलन का अयतन था यह जोटा गोंड़ा वध्राबर हो और दोनों के सवाधारес की तुरचा अधारS शंकू में सिर्फ एक ही आधार होता है पर अगर वो आधार बरावत तरिज्जा के हैं तो शंकू का आयतन, बेलन का आयतन का एक त्याई होगा इसे भी आप याद रख सकते हैं आये दोस्तों हम गोले से संबंदिस सूत्र देख लेते हैं गोले का प्रष्टिज चेत्वल का सूत्र होता है फोर पाई आर स्कूर ठीक है तो इस सूत्र को आप हमेशा के लिए याद कर लिए गोले का प्रष्टिज चेत्वल किता होगा चार गुणा पाई आर स्कूर ठीक ह और गोले का आयतन का सूत्र का है चार बटे तीन गुणा पाई यार क्यू ठीक है चार बटे तीन गुणा पाई यार क्यू ठीक है यह गोले का आयतन का सूत्र तो इन दोनों सूत्रों को आप हमेशा के लिए यात करक लीजे आगे बढ़ते हैं दोस्तों अब हम अर्ध गोले के वक्रष्टी जतफल को देख लेते हैं तो वक्रष्टी जतफल क्या होगा यह ज़िफल तो यह जो च्रिफलल मेरे जहरे उत भर अरधगोले का व्प्र हले को होता है गोले के प्रस्टिय श्थवहल का आधार यानि कि 2 Pia square ठीक है तो कुल प्रस्टिय श्थवुल की ठीक है तो खुल प्रस्टिय स्थित्व धन जो आधार उसका छिट्फल तो वक्रप्रस्थित्वल मतलब की यह यानि कि 2 गुणा पाई्याड और और आधार यह हमारा र्ध र तीन गोणा पाई रस्केर, तो अर्थ गोले का कुल प्रस्टिश हेत्फल होगा, तीन गोणा पाई रस्केर, इसको भी याद कर लीजिए हमेशा के लिए, ठीक है, अर्थ गोले का आयतन कितना होगा, जो गोले का आयतन था उसका आधा, ठीक है, जितना पानी गोले में यानि कि 2 बटा 3 गोड़ा पाई यार Q अभी तक हमने सारे सूत्र पढ़ लिए दोस्तों अब यहां पर हम TSA और CSA के बारे में चर्चा कर लेते हैं TSA का फुल फॉर्म होता है टोटल सर्फेस एरिया हिंदी में अनुवात कर लें इसका तो यह हो जाता है प्रश्टी छेद्वर्य टोटी जो फॉर्प्र फॉर्म में असर्फेस एरिया AAA का मतलब होता है प्रश्टी छेद्वर्य CSA को हम प्रश्टी छेद्वर्य को लिखी आए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं कि अपने दैनेक जीवन में हमें ऐसे अनेक ठोस देखने को मिलते हैं जो दो या दो से अधिक आधरवू ठोसों के सायोजन से बनते हैं या कहलें आधरवू ठोसों को मिलाकर बनते हैं आधरवू ठोस कौन से होते हैं जिनकी थोस देखने का मिलते हैं जो या था नियुके पीछे पीछे रखे बड़े कंटेनर को देखा ही होगा इस तरीका के ट्रक होता है पीछे कंटेनर होता है जिसमें एक स्थान से दूसरे स्थान तक तेल, पेट्रोल, डीजल, या पानी या दूद वगरा को ले आजाता है, ठीक है, इस तरह के आकरिती को देखा होगा, कंटेनर की, क्या ये कंटेनर जो है, उप्रोक ठोसों में से किसी एक क्या कार का है, क्या ये कंटेनर जो है, घन क्या कार का नहीं, घनाप क्या कार का नहीं बेलन के अकार का नहीं, शंकू के अकार का नहीं, ना ही गोला है ना ही अर्ध गोला है, तो हमारा उत्तर हो जाएगा नहीं, पर हम यह अनुमान तो लगा सकते हैं कि यहाँ जो एक ठोस है, वो बीच में से बेलन के अकार का है, और दोनों तरफ से अर्ध गोले के अकार का है, इतना हमने नुमान लगा लिया, और बेलन और जो अर्धगोले हैं, वो हमारे आधारबू ठोस हैं, तो इसका मतलब यह जो कंटेनर है, यह आधारबू ठोसों के सयोजन्ट से बना है, मतलब आधारबू ठोसों से मिलकर बना है, तीक है? दोस्तों इसी का जब हम यात्रा करते हैं तो यात्रा करते समय उप्रोक्त ठोसों के संयूजन से बने अनेक बड़े सुन्दर भवन तता इसमारक हमें देखने को मिलते हैं ठीक है जो उपर दिये गए थे पहले बताए गए थे ठोस ठीक है कौन-कौन से उपरोक ठोस थे वो घन, घना, बेलन, शंकू, गोला और अर्धगोला तो इन ठोसों के संयूजन से मतलब इन ठोसों को मिलाकर जो है बड़े-बड़े सुन्दर भवन तता इसमारक हमने देखे हैं यदि किसी कारण वर्ष आप इन ठोसों का प्रिष्टीज शित्फल या आयतन या धारिता ग्याद करना चाहते हैं अच्छा धारिता और आयतन तो एक ही चीज़ होती है तो आप ऐसा किस प्रकार करेंगे आप ऐसे ठोसों को अब तक पड़ी हुई चार ठोस आकरतियों मैं से किसी एक के रूप में वर्गी करत नहीं कर सकते क्योंकि ये इन ठोसों की आकरतियों के संयूजन से मिल कर बने हैं तो दोस्तों इस अध्याए में हम यह देखेंगे कि इस प्रकार कि ठोसों के्फटिश रिष्ठफल्ट और ऑईतन को किस प्रकार ग्याद किया जाया जाता है त裡'. बच्चे जो आपकी प्रश्टनावली 13.01 है वह आधारत है ठोशों की सायोजन का प्रश्टिस हित्वल पर। ठीक है उस प्रस्टनावली 13.01 में आपसे ठोशों के सैयोजन से जो अकर्ति बनीयोंगी जो न न्या ठोस बनाऊबा ऊसका प्रश्टी श शेत्वल निकालने को कहा जाएगा तो इस तरह के प्रश्णों को कैसे हल करना उसको समझ लेते हैं तो सबसे पहले तो हम उस कंटेनर पर विचार कर लेते हैं ठीकि जिसके बारे में अभी हमने चैच्छा की थी जो दूद या तेल या पानी को लिके जाता है इस परकार के ठोस का चोटी समस्याओं में तोड़ सकते हैं जिने हम पहले हल कर चुके हैं यह तो आप हमेशा जीवन के लिए याद रखें कभी भी जीवन में आपको कोई बड़ी समस्याओं में तोड़कर फिर उन चोटी-चोटी समस्याओं को हल कीजिए तो बड़ी समस्या भी हल हो जाएग तो जीवन के उसी सिध्धान पर आधा रहता है यह हमारिया शीशक ठीक है ठोसों के सन्यूजन का प्रिष्टिज हित्फल यहां पर इस कंटेनर का प्रिष्टिज हित्फल निकालना है हमें तो पहले तो यह जो कंटेनर जो ठोस बनाए उसको हम जिन आकृतियों को जानते हो बड़ी समस्या को मतलद जीन आकृतियों को हम जानते हो नाकृतियों में इसको हमने तोड़ लिया ठीक है तो दोस्तों अब हम देख सकते हैं कि यह जो जहां जो आख्रती दिखाया veq जैसा लगेगा जब्गी हम टुक्ड़ों को एक साथ मिला लेते हैं तो जब इन तीनों टुकणों को एक साथ मिला लेंगे तो ये कंटेनर की तरह हमें देखने लगेगा यदि हम नई बनी हुई वस्तु को देखें तो हमें केवल दोनों अर्ध गोलों ये दो अर्ध गोले जो है तता बेलन के केवल वक्प्रश्टी दिखाई देंगे तो जो नई आकरिती बनी है उसको बाहर से देखने पotechnology दिखाई देगा वक्प्रश्टी छट्र दिखाई देगा किसका दोनों अर्ध गोलों का और बिलन का इसलिए इस थोस का जो संपून प्रष्टी चित्फल है container का तीनों भागों के वक्ष्टी चित्फल के योग के बराबर होगा ठीक है तो अगर हमसे पूछा जाएगा कि जो container है या इस तरह का जो ठोस है उसका संपून प्रिष्टिज हित्फल क्या होगा तो उसको हम कैसे लिखेंगे एक अर्ध गोले का वक्रिष्टिज हित्फल धन बेलन का वक्रिष्टिज हित्फल धन दूसरे अर्ध गोले का वक्रिष्टिज हित्फल ठीक है तो देखो ज दूसे अर्ध गोले का वक प्रिष्टिच छित्वल तो हमें जो ठोस दिया गया तो उसका संपून प्रिष्टिच छित्वल ग्यात हो जाएगा क्या है यह एक खिलोना तरज्जा 3.5 सेंटीमीटर वाले एक शंकू के अकार का है जो उसी तरज्जा वाले एक अर्ध गोले पर अध्यार रोपेत है अच्छा अध्यार रोपेत का मतलब होता है उसके उपर रखा हुआ है ठीक है तो इस खिलोने की संपून उचाई 15.5 सेंट जाए वो हमें दे रखे 3.5 सेंटीमीटर और इस पूरे खिलोने की जो है उंचाई दे रखे साड़े पंदरा सेंटीमीटर 155 सेंटीमीटर ठीक है तो हमसे कहा गया इस कलोने का संपून प्रिष्टी चित्वल गयाद कीजिए ठीक है और अध्यारोपित का मतलब आप समझ गय आ जाएगा खिलोने का संपून प्रिष्टी चित्वल यह अर्दगोली की वक्रिष्टी चित्वल कि असफ्योष्टी चित्वल हम इस वीडियो के शुरू में ही देख चुके हैं तो दो आधारभू ठोसों के सयोजन से ने ठोस का अयतन, वास्थतव में दोनों घठकों के आयतनों के योग के बराबर होता है। तो जिन दो ठोसों से मिलकर नया ठोस बना हो, जिन दो आधरबू ठोसों के सयोजन से नया ठोस बना हो, तो नय ठोस का जो आयतन होता है, उन दोनों आधरबू ठोसों के योग के बराबर होता है, दो भी हो सकते हैं, आधरबू ठोस, तीन भी हो सकते हैं, चार भी हो सकते हैं, पर जो आय्तन बनेगा नाए ठोस का वो सभी आयतनों के योग के बराबर बनेगा ठोस होगा ये दोस्तों आयतन के कंचेप्ट को भी अब हमें के औधारन से समझ लेते हैं ये और अपकी प्रशना ये थे थेel da हिसने καई और छौवेर चाहिए आट सेंटम आरोपित है यानि कि इसके ऊपड़ है और त्रिज्जा आट संप्रा इसे लकिना और दों तो ऐस नों बेलनों को इस तो नों को जोड़ον ृट एंगे तो इस तो ऐस्तों काहे तो अभी देगा तो पहले थी दोस्तों फिर दूसरे बिलन का इतना निकालेंगे सुत्र से और दोनों को जोड़ देंगे तो इस तम्ब का इतना जाएगा तो इस तरह से इस प्रशनावली 13.2 के प्रशनों को हमें हल करना होगा अगला विच्छ है दोस्तों आपका दिया तेरा में एक ठोस का एक आकार से दूसरे आकार में रूपांतरन करना ठीक है इस पर आधारित प्रशनों मिलेंगे आपको दोस्तों प्रशनावली 13.3 में तो दोस्तों इसको समझने के लिए हम चर्चा कर लेते हैं कि आपने मुम्बतियां तो अवश्य देखियोंगी सभी घरों में मुम्बतियां होती है सामानेता या बिलन के आकार की होती है ठीक है आपने परशनों के आकार की भी कुछ मुम्बतियां देखियोंगी दिवाली यह किस प्रिकार बनाई जाती है यदि आप किसी विश्च प्रिकार की मौमबत्ती बनाना चाहते हैं तो आपको एक धातू के बरतन में मौम को तब तक गर्म करना पड़ेगा यह जो मौम है जब तक कि वहाँ पूर्टा द्रब्य में ना बदल जाए ठीक मौम को पगलाना हो फिर आपको इसे एक ऐसे अन्य बरतन या पात्र में डालेंगे जिसका वही आकार होगा जिस आकार की हम मौमबत्ती बनाना चाहते हैं ठीक है जैसे कि आप दिये के आकार की बनाना चाहते हैं तो आप सांचा लोगे जो दिये के आकार का होगा एक उधारण ले लेते हैं, जैसे कि एक ठोस बेलन के आकार की महमथ्ति ली हमने यह इसे पगलाया, तथा पगली होगी पूरी महम को programs खर्गोश के आकार वाले एक सांचे में डाल धिया ठंडा करने पर आपको घरगोश के आकार की मुंबत्ती पर आपत हो जाएगी ठीक है तो जो नई मुंबत्ती का आयतन होगा वो वही होगा जो पहली मुंबत्ती का आयतन था तो यहां पर समझने वाली यह बात है कि जब हम एक ठोस को दूसरे ठोस की आकरती में बदलते हैं ठीक है तो आयतन नहीं बदलता है आयतन वही रहता है ठीक है तो एक ठोस का एक आकार से दूसरे आकार में जब रूपांतिरंट किया जाता है तो दोनों ठोसों का आयतन घाला जाता है तरह के पील है इसके बना दिया यह हुझा है तो तो इस प्रश्न के अनुसर क्या होगा, दोनों के आयतन बराबर होंगे, तो बेलन का जो आयतन है, ठीक है, जो पिगला के बेलन मनाया, उसका आयतन किसके बराबर होगा, यह जो गोला जिसको पिगलाया था, तो बेलन का आयतन बराबर गोले का आयतन होगा, बेलन का आयतन का अध्या 13 का आखरी विश्य है दोस्तों शंकू का चिन्नक पर आधारत आपकी प्रश्ण आवली 13.4 के सभी प्रश्ण तो शंकू का चिन्नक क्या होता है या आप पहली बार पढ़ रहे हैं इसलिए इसको ध्यान से पढ़िए कुछ मिट्टी या ऐसा कोई पदार्त लीजिए ठीक है कले बगरा कले भी मिट्टी होती है जो एक शंकू बनाई है उससे ठीक है फिस चाकू की साहिता से आधार के समांतर काट दीजे चोटे शंकू को अटा दीजे अब आपके पास जो बशता है जो ठोस बचा वही कहलाता है शंकू का चिन्नक समझ लेते हैं इसको ठीक ह हमने एक मिट्टी का ठीक है एक शंकू बनाया ठीक है शंकू का यह आधार है नीचे वाला ठीक है अब इस आधार के समांतर ही हमने शंकू को काट दिया बीच में से काट दिया तो दो भाग होगा एक उपर वाला एक नीचे वाला भाग भी एक छोटा शंकू की तरह देखे और उपर बाले भाग को जो शंकु जैसा भाग है उसको फटा देते हैं तो जो बच जाता है वही कहलाता है हमारा शंकु का छिनक ठीक है अब हम इस शंकु के छिनक को क्यों पर रहे हैं इसको समझ लेते हैं थोड़ा सा बच्चो हमारे दैने की बन में बहुत सी आकरतिया होती है जो शंकु के छिनक क्या कार के होती है जैसे कि पानी का गिलास बाल्टी नीचे से बाल्टी को देखेंगे तो ठीक है और ये बरतन जिसमें हम खाना वगरा बनाया जाता है जब शादी वगरा होती है तो यह सब किस शंक क्या आकार के हैं डिक है जो अभी हमने चर्टत था अब यहां पर संपू को अंब लेते उल्ट तो नीचे वाला भाग अठा दिया तो ये जो भाग बच गया यह और संपुकर के चर्नक क्या पाएक करतिया है एं और हम अगर धानी जीवन में आता है तो हैसे शंकू के छिरनक की आकृति जो शूत्रे उनके बारे में पढ़ना होगा मान लेते हैं कि इसकी तर्यक मुचाई small L है तर्यक मुचाई small L मान ली और इसकी दो सिरे होंगे उपर वाला सिरा और नीचे वाला सिरा तो दोनों सिरों की तरज्जा है R1 और R2 मान ली इसमें R1 बढ़ा है R2 छोटा है तो उपर वाली तरज्जा हो जाएगे हमारी R1 और नी मतलब एक भाग जो होता है उसकी कोई तर्जा नहीं होती है तो दोस्तों यह शंकु के छिनक के आइतन का सूत्र होगा एक बट तीम पाई गुणा एज कोश्टर के अंधर आरवन इसकार धनार तुसकार धन आरवन गुणा आरटू तो यह सूत्र नया है आपके लिए आपको याद करना होगा शंकू के छिन्नक का वक प्रिष्टी शित्वल का सूत्र होता है दोस्तों पाई गुणा R1 धन R2 गुणा L L है त्रियक उचाई ठीक है और यहाँ पर त्रियक उचाई का भी एक सूत्र होता है अगर त्रियक उचाई नहीं दे रखी त्रियक उचाई कैसे गयाद करेंगे त्रियक उचाई L बराबर होती है दोस्तों अंडर रूट के अंदर H स्केर धन R1 माइनस R2 का होल स्केर ठीक है यह सूत्र भी आपको याद रखने है फिर एक होता है शंकू के छिन्नक का संपूण प्रिष्टिय छेत्फल का सूत्र वह है दोस्तों πाइ कोष्टा केंदर और 1 रखन अरटू गुणा एल धन πाई और बन इसकार दन 5 तो देखिए शंकू के छिन्नक का संपूण प्रिष्टिय छेत्फल है वो कितना है शंकु के चिननक का वक्ष्टी चेत्वल पाई गुना आरवन धन आरटु गुना एल वह धन यह जो व्रत्ताकार अधार उपर और नीचे जिसकी तरजन आरवन अटाउ उनका चेत्वल पाई आरवन स्क्रेद तो यह वाला सूत्र जो है वो तो आपको याद हो जागा अगर तो दोस्तों इस अध्याय में इतना ही था आपने अगर पूरा वीडियो देख लिया है यह तो आपको इस अध्याय 13 के प्रश्णों को हल करने में बहुत आसानी होगी उमीद करता हूँ दोस्तों आपको हमारे यह उडियो पसंद आया होगा आप हमारी यूटिब चैनल को सब्सक्राइब करे explains इस वीडियो को शेयर करें और अपने सभी हिंदी माध्यम के दोस्तों को हमारे चैनल के बारे में और हमारे वीडियो के बारे में बताएं ताकि हिंदी माध्यम के अधिक से अधिक छात्र हमारे चैनल और वीडियो का अधिक से अधिक लाब ले सकें धन्यवाद दोस्तों